तो हमारा Burns Road का बहुत ही मशहूर chaat masala बनकर तैयार हो चुका है। अस्सलामुअलैकुम and welcome back to my new Ramzan special recipe video. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाने वाला Karachi के Burns Road के चाट मसाले की recipe. ये chaat masala आपने अक्सर Burns Road के दही बड़ों और चना चाट के साथ बहुत दफ़ा खाया होगा, तो मैंने सोचा क्यों ना इस रमज़ान में आपको वहाँ के मशहूर चाट मसाले की recipe शेयर करूं। तो चलिए इसके अज्जा की तरफ बढ़ते हैं। इस चाट मसाले को बनाने के लिए मैंने थ्री टेबल स्पून काली मिर्चें ली हैं, एक टेबल स्पून इसमें सूखा पुदीना लिया है, हाफ टी स्पून लौंग ली है, हाफ टी स्पून इसमें शाह ज़ीरा है, ये सफ़ेद ज़ीरे से थोड़ा छोटा होता है, और मैंने वन टेबल स्पून इसमें अजवाइन ली है। ये है खटाई powder two tablespoon, half teaspoon इसमें टाटरी ली है, और वन टेबल स्पून इसमें नमक है जो आप आम रूटीन में यूज़ करते हैं। ये वन टेबल स्पून इसमें है चिकन पाउडर और वन टेबल स्पून इसमें है काला पिसा नमक। अगर आप चाहें तो चिकन पाउडर डालें और अगर आप ना चाहें तो इसकी जगह बाजार का बना हुआ chaat masala भी डाल सकते हैं। इसके अलावा थ्री टेबल स्पून सूखा धनिया लिया है, टू टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा लिया है, पंद्रह से सोलह मैंने इसमें साबुत मिर्चें ली हैं। अच्छा, इस मसाले को अलग भूनेंगे और वो जो मैंने काली मिर्चें वगैरह बताई हैं वो अलग भूनेंगे और फिर इन दोनों चीज़ों को मिलाकर अच्छे से बारीक मसाला पीसेंगे और एक मज़ेदार सा chaat masala तैयार हो जाएगा। पैन मैंने ले लिया है, इसमें मैं मिर्चें डालूंगी और मिर्चों को थोड़ा सा हल्का सा पहले भून लूँगी, फिर मैं उसमें ये साबुत धनिया और ज़ीरा ऐड करूँगी। अब मैं इसमें ये ज़ीरा और साबुत धनिया ऐड कर दूँगी और इसे दो मिनट हमने भूनना है। हमने इसे जलाना नहीं है, सिर्फ इसको खुशबू देनी है। बस इसे दो मिनट हम इस तरह मिलाते रहेंगे और भून लेंगे और फिर हम इसको अलग भूनेंगे और वो मसाला अलग भूनकर अलग पीसेंगे। ये अच्छे से भुन चुका है, अब मैं इसे निकाल रही हूँ और फिर इसे अच्छा ठंडा करना है, ठंडा करके पीसिएगा क्योंकि नमी छोड़ देगा ये मसाला। तो अब मैं इसे निकाल रही हूँ। अब मैं इसमें ये काली मिर्चें ऐड करूँगी और एक मिनट को ये काली मिर्चें भूनूंगी क्योंकि अजवाइन और ज़ीरा जल्दी भुन जाता है और पुदीना, इसलिए पहले मैं काली मिर्चों को दो, एक मिनट के लिए भूनूंगी। अच्छा, ये अलग-अलग इसलिए भून रही हूँ क्योंकि काली मिर्चें अजवाइन वगैरह जल्दी पिस जाते हैं और साबुत मिर्चें थोड़ा टाइम लेती हैं, इसलिए दोनों को अलग-अलग भून कर अलग-अलग पीसूंगी और फिर एक साथ मिक्स करके मज़ेदार सा मसाला तैयार हो जाएगा। तो काली मिर्चें एक मिनट हो चुका है। अब ये सारी चीज़ें इसमें ऐड करके, अच्छा इसे भी जलाना नहीं है, इसको सिर्फ हमने एक सेकंड के लिए भूनना है क्योंकि अजवाइन जल्दी भुन जाती है, पुदीना भी जल जाएगा।
ये मज़ेदार सा मसाला आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो मसाला आप Burns Road पे जाकर इंजॉय करते हैं वो अब आप अफ्तारी में रोज़ अपने घर में इंजॉय करेंगे। अगर मेरी यहाँ तक की वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब ये हो चुका है, अब हम इसे निकाल कर ठंडा करेंगे। जब दोनों चीज़ें ठंडी हो जाएंगी फिर पीसेंगे। तो ये देखिए, ये पुदीना, काली मिर्च, अजवाइन और शाह ज़ीरा इसमें मैंने भूनकर निकाल लिया है, ठंडा करने रखा है। ये है साबुत धनिया, ज़ीरा और साबुत लाल मिर्चें, इनको अलग भून के निकाल लिया है। इन दोनों को अलग ठंडा करके अलग पीसूंगी मैं, बारीक बारीक दोनों को अलग अलग पीसेंगे और फिर मिलाएंगे तो अच्छा जायका आएगा। वैसे अगर आप चाहें टाइम बचाने के लिए दोनों चीज़ों को एक साथ भी पीस सकते हैं। मैं आपको पीसने के बाद दिखाती हूँ और जितना बारीक पीस सकते हैं उतना बारीक पीसिएगा। तो मैं मिलती हूँ मसाले को पीसने के बाद। तो मिक्स करने के लिए मैंने बाउल ले लिया है, इसमें मैंने ये मसाला ऐड किया, उसके बाद ये वाला मसाला ऐड कर देंगे और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। आई होप कि मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ये मसाला chaat masala जो है आप बना कर रख लीजिए अभी रमज़ान आने से पहले, और पूरा रमज़ान अपनी अफ्तार में, दही बड़ों में, चाट में या किसी भी चीज़ में, गोलगप्पे के पानी में इसको डालकर इस्तेमाल कीजिए और पूरा रमज़ान आराम से गुजारिए। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। तमाम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और एक मज़ेदार सा chaat masala तैयार हो गया है। ये वो chaat masala है जो Karachi के मशहूर Burns Road के दही बड़ों के साथ और चना चाट के साथ आपको मिलता है। इसको बनाइए और पूरा रमज़ान इसको एंजॉय कीजिए। आई होप कि मेरी आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरी वीडियो शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी रमज़ान से रिलेटेड और वीडियोस जो है वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।